Hey guys I am Rohit Jnl तो आज हम एक्सप्लेन करेंगे चैप्टर नंबर 225 से लेकर 228 तक, जिन चैप्टर में हमें माइकी का रिएक्शन को देखने को नहीं मिला, लेकिन दो लोगों की स्टोरी एंड एक बंदे का पास जानने को मिला। तो without wasting more time let's start तो लास्ट सीन में हमने देखा था कि माइकी अम्यूजमेंट पार्क में आ जाता है और वहाँ उसको देखकर सब शौक रह जाते हैं। चैप्टर 225 की स्टार्टिंग होती है अम्यूजमेंट पार्क से, जिसमें अब फाइट होने वाली है। माइकी के सडन अपीयरेंस से साउथ बोलता है इंटरेस्टिंग फाइट की स्टार्टिंग होती है स्क्रीम से। ताकियोमी बोलता है, ये लड़ाई डोराकिन के लिए है। साउथ बोलता है let's begin the war of three deities Haruchiyo बोलता है किल एवरीबॉडी इतना कहते ही लड़ाई शुरू हो जाती है। ताकियोमी हाइपर होकर बोलता है, कांटो गैंग, तुमने डोराकिन को धोखा दिया है। सेंजू बोलती है, ब्राह्मण गैंग, तुम्हारे गुस्से को हावी मत होने दो। इतने में माइकी कोकोनी से बोलता है, कोको, सिचुएशन को देखो। कोको एंड ताकेमिची अलर्ट होकर सुनते हैं। इतने में कोको माइकी से पूछता है, क्या तुम लड़ाई में शामिल नहीं होगे? तो माइकी बोलता है हाँ मैंने ये सब हारुचियो पे छोड़ दिया है। कोको बोलता है, क्या तुम्हें सच में चिंता नहीं है? तो माइकी बोलता है, किसकी? कोको असल में डोराकेन के बारे में पूछ रहा है। किमिची ये सुनकर शौक हो जाता है। इतने में हमें वॉर का सीन दिखाया जाता है, जिसमें साउथ कहता है वीवो, जिसका इंग्लिश में मतलब होता है अलाइव। साउथ आगे कंटिन्यू करता है और बोलता है माई फॉर्मर तेंजी को बॉयज़ अभी के लिए कांटो गैंग को भूल जाते हैं, ये रेयर है आकाशी को इतना राउडी बनते देखना। पहले ब्राह्मण से निपट लेते हैं, इतने में सब बोलते हैं गॉट it इतने में ताकियोमी बोलता है, तुम किस बारे में हंस रहे हो साउथ? सेंजू बीच में बोलती है, होश में आओ ताकियोमी। तो वका उसको पीछे करके बोलता है, अपने आप को इसमें मत फंसाओ, ये लड़ाई नॉर्मल लड़ाई की तरह नहीं है, किसी की जान ले ली गई है और वो पर्सन डोरागेन है। और कंटिन्यू करता है हनागाकी take care of Brahmin princess, let's go Benkai. इतने में सीन आता है साउथ एंड ताकियोमी का, जिसमें ताकियोमी बोलता है तुमने डोराकिन को क्यों मारा, अगर तुम किसी को मारना चाहते तो मैं होता। इतने में साउथ आता है और बोलता है दिस इज़ वॉर, और क्वेश्चन का आंसर देता है फॉर योर सेक। इतने में पंच कर देता है, जिसको बेनकाई रोक लेता है।
お前はもう死んでいる。何？
और बेनकाई बोलता है तुम्हारा पंच तो बहुत कमज़ोर है। इतने में पीछे से वका आता है और साउथ को किक मारता है और कहता है you are dealing with us. South बोलता है with passion, first generation black dragons. और ये चैप्टर यहीं ख़त्म हो जाता है। चैप्टर 226 की स्टार्टिंग होती है काकुचो से, जहां काकुचो माइकी की तरफ बढ़ रहा होता है और बोलता है माइकी कुछ कर क्यों नहीं रहा, लेकिन कांटो गैंग काकुचो को ऐसा नहीं करने दे रही और उसको पकड़ लेती है। और इतने में हारुचियो आता है और पीछे से हमला कर देता है आयरन पाइप से और कहता है तुम चाहे कितने भी ताकतवर क्यों ना हो, लेकिन लड़ाई में वेपन्स का इस्तेमाल करना आसान होता है। इतने में पीछे से ओ की आवाज़ आती है और जैसे ही हारुचियो मुड़ता है रान हमला कर देता है अपनी स्टिक से और कहता है सच में आसान है। इतने में कांजी को दिखाया जाता है जो कांटो गैंग के मेंबर्स को धो रहा होता है और कहता है क्या हुआ, मुझे ये चैलेंजिंग नहीं लग रहा। और कांटो गैंग कहती है कि ये Rokuhara executive S sixty two generation है, ये अफवाह सच है और ये हम लोगों से अलग लेवल पर है। इतने में वका एंड बेनकाई को दिखाया जाता है जिन्होंने रोकुहारा के 100 मेंबर्स को हरा दिया, जो कि ज़्यादा बड़ी बात नहीं है क्योंकि क्रिसमस ईव पे डोराकेन ने Hundred members of black dragons को अकेले हरा दिया था। साउथ कहता है the greatest duo lives up to its name. इतने में सांजू ताकेमिची को वका एंड बेंकाई की स्टोरी सुनाती है और कहती है ब्लैक ड्रैगन बनने से पहले इन दोनों ने कांटो गैंग को टू पार्ट्स में डिवाइड कर रखा था, ईस्ट एंड वेस्ट। वेस्ट में एक गैंग जिसमें 600 मेंबर्स थे नेम रैग्नारोक, वो गैंग नेशन की सबसे बड़ी गैंग थी जिसका लीडर एक बार खून में लथपथ लड़ाई के बाद नेम रखा गया रेडक्लिफ अका अराइशो केजो। उस गैंग को राइवल करने के लिए ईस्ट साइड में 12 गैंग्स ने अलायंस बनाया और नेम रखा कांडो रेंगो, और उनका लीडर जिसका नेम सुनकर लोग डरते थे निक नेम वाइट लियोपार्ड अका वकाजा। जिन दो गैंग में एग्रेसिवली लड़ाई हुई थी उन दो गैंग्स को मर्ज कराया गया एक पर्सन ने जिसको कोई नहीं जानता, शिनिचिरो सानो। और कांटो रीजन में गैंग्स रीयूनाइटेड हो गई। सेंजू कंटिन्यू करती है और बोलती है जापान के टफेस्ट ब्रॉलर्स हैं ये दोनों। बेनकाई बोलता है मैं अपनी एनर्जी माइकी से लड़ने के लिए बचाना चाहता था लेकिन लगता है अब कोई चांस नहीं है। वका बोलता है साउथ माइकी की स्ट्रेंथ से ऊपर है। इतने में South Vivo come at me legends बोलता है और ये चैप्टर यहीं ख़त्म हो जाता है। चैप्टर 227 में हमें साउथ का पास दिखाया जाता है और हमें साउथ का रियल नेम भी रिवील होता है, मिनामी। मिनामी अका साउथ ब्राज़ील के एक स्लम एरिया में बड़ा हुआ था और वो अपनी मम्मी के साथ रहता था जो कि बीमार रहती थी और, और उसके पास सिर्फ एंटरटेनमेंट का ज़रिया पियानो था जो कि ढंग से वर्क नहीं करता था, इसलिए साउथ को म्यूज़िक में इंटरेस्ट है। स्टोरी आगे कंटिन्यू होती है। डायनो के बारे में बताया जाता है। डायनो एक कैरेक्टर है जो कि साउथ को स्लम एरिया में रहना सिखाता है और उसकी मम्मी की देखभाल करता है। In short Dino is the father of South. Dino वहाँ का किंग अका गैंगस्टर था। डायनो कहता है I guess यही वो समय है और मिनामी को अपने एनिमीज को मारने के लिए कहता है। साउथ वैसा ही करता है और उसके बाद डायनो उसको प्रेस करता है एंड मिनामी अब से तुम साउथ कहलाओगे। डायनो साउथ को पैसे देता है जिससे वो वायलेंस के बेनिफिट समझता है। साउथ जो ट्वेल्व ईयर्स का होता है वो रोता रोता डायनो को मार देता है और वहाँ का लीडर बन जाता है। साउथ को पहली सक्सेस मिलती है ट्वेल्व ईयर्स की एज में। साउथ जब फोर्टीन ईयर्स का होता है तब उसके घर में एक गैंग का अटैक होता है और उस अटैक में उसकी मम्मी को वो खो देता है। अब साउथ जिसने दोनों पेरेंट्स खो दिए हैं अब वो जापान में अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास रहने आ जाता है। सीन दिखाया जाता है बॉयज़ जेल का जिसमें साउथ को एक लड़का बोलता है साउथ सान, कांटो इंसिडेंट के जो बड़े लोग थे वो आज जेल में आए हैं, योकोहामा तेंजी को, एंड इंट्रोडक्शन देता है और कहता है ये कांटो इंसिडेंट के मेन लोग हैं। तो साउथ बोलता है अगर मैं इन सबको हरा दूं तो क्या मैं कांटो में नंबर वन बन जाऊंगा? तो वो लड़का कहता है हाँ शायद। तो साउथ कहता है वीवो मैं जापान में अपना एरा बनाऊंगा। एंड नेक्स्ट सीन में हमें एस सिक्सटी टू जनरेशन के मेंबर्स पिटे हुए दिखते हैं। जब साउथ रिलीज होता है जेल के 2007 में तब वो रोकुहारा गैंग बनाता है और अपनी गैंग में एस सिक्सटी टू जनरेशन को ले लेता है और रान से बोलता है, मुझे अपनी गैंग में काकुचो चाहिए। तो रान मना कर देता है और कहता है, वो तुम्हारी नहीं सुनेगा, बल्कि वो एस सिक्सटी टू जनरेशन का मेंबर्स भी नहीं था स्टार्टिंग से। तो साउथ हंसता है और कहता है, वो बात मनवाने में अच्छा है। नेक्स्ट सीन में हमें काकुचो पिटा हुआ दिखाते हैं, जिसमें साउथ को रुकने के लिए कहता है और अपनी हार मान लेता है। सीन आता है अम्यूजमेंट पार्क का, जिसमें वका एंड बेनकाई को साउथ को हराने में मुश्किल हो रही है। साउथ बोलता है व्हाट्स हैपेंड, टायर्ड ऑलरेडी? तो बेनकाई बोलता है कि इस एरा में भी ऐसे लोग हैं, पता नहीं था।
हाँ भाई कैसी लगी? आगे स्वाद।
मेरा मुंह से निकल गई, मेरी जबान टूट गई यार।
कुछ दूर से देखकर कहता है, ब्लैक ड्रैगन्स फर्स्ट जनरेशन कितने भी ताकतवर क्यों ना हो, वो साउथ को कभी नहीं हरा पाएंगे। He is the man of extreme violence. और ये चैप्टर यहीं ख़त्म हो जाता है। चैप्टर 228 की स्टार्टिंग होती है वका एंड बेनकाई वर्सेस साउथ की फाइट के कंटिन्यूशन से, जिसमें साउथ वका को पंच करता है लेकिन वका डिफेंड कर लेता है और साउथ को रिटर्न में किक मारता है एंड बिना रुके दूसरी किक हवा में मारता है, जिसको देखकर रोकुहारा गैंग के मेंबर्स वका को बर्ड का टाइटल दे देते हैं। इतने में बेनकाई साउथ को अपना जोरदार पंच से साउथ को 2 मीटर दूर फेंक देता है। वका अपनी स्पीड से एंड बेनकाई अपनी पावरफुल स्ट्रेंथ से, ये दोनों मिलकर एक पावरफुल डुओ बनाते हैं। इन सब के बीच में कोको माइकी से बोलता है, क्या तुम इससे खुश हो? लगता है ये बैटल ब्राह्मण ही जीतेगी। माइकी रिप्लाई करता है, तुम्हें ऐसा लगता है? और एक सस्पेंस बन जाता है। इतने में हमें साउथ दिखाया जाता है जो पंच खाने के बाद उठ खड़ा हुआ है और कहने लगता है, जब वो 12 साल का था उसने अपने फादर को मार दिया था और अपनी यूनिफॉर्म उतारने लगता है, जिससे उसके चेस्ट के ऊपर गन शॉट्स के मार्क होते हैं, जिन्हें वका नोटिस कर लेता है और साउथ कंटिन्यू करता है और कहता है कि जब वो 14 साल का था तो उसके घर पे रेड पड़ी, जिससे फायरिंग के बीच में उसकी मदर की लाइफ चली गई। और साउथ अपने गन शॉट्स को मार्क को टच करते हुए कहता है, मैंने ज़िंदगी और मौत के बीच स्ट्रगल किया है इन स्कार्स के साथ, लेकिन इस सब के बाद भी मैं अपनी अर्जेस को रोक नहीं सकता। ताकेमिची मन में सोचता है कि अर्जेस, माइकी बोलता है डार्क इम्पल्सिव। साउथ आगे कंटिन्यू करता है और बोलता है, और जब भी मैं सोचता हूँ कि मैं तुम जैसे लोगों से पिट जाऊँगा तो मेरी ये वायलेंट अर्जेस और ताकतवर होने लगती है। एंड इतने में साउथ बेनकाई एंड वका को नॉन स्टॉप मारने लगता है और मारने के बाद साउथ बोलता है, इन अर्जेस की वजह से ही मैं वायलेंस यानी लड़ाई से प्यार कर पाया। और बोलता है, माइकी तुम मुझे समझ गए क्यों, है ना? इतने में ताकेमिची एंड ताकेओमी दोनों शौक हो जाते हैं वका एंड बेनकाई को ज़मीन पे पड़े हुए देखकर। इतने में सेंजू आती है और बोलती है, ओए, जिसे देखकर ताकेमिची एंड ताकेओमी और शौक हो जाते हैं। सेंजू बोलती है, सॉरी वका, लेकिन मैं सिर्फ खड़ी होकर लड़ाई देख नहीं सकती, अब तुमसे मैं निपटूंगी अकेले। जिसे देखकर साउथ खुश हो जाता है और बोलता है विवाचे, जिसका मतलब एक्साइटिंग। और ये चैप्टर यहीं ख़त्म हो जाता है। अगर आपको video पसंद आई हो तो video को करो लाइक, चैनल को करो सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ किसी और video में, तब तक के लिए।
Bye bye.